नमस्कार दोस्तों, code fix में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे one line loop in Python और List Comprehension in python. मतलब एक List Comprehension कैसे काम करता है python में, या एक वन लाइन लूप कैसे लिखते हैं python में, ये इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और code fix चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ List Comprehension in python. यहाँ पे हमने एक लिस्ट ली हुई है employee डेटा की, तो ये emp_data मेरा एक employee लिस्ट है जिसमें Ram, Abhay, Rajiv, Komal, Rashi और इस तरह से employee का डेटा मैंने लिखा हुआ है लिस्ट में। ठीक है, चलिए अगर इसको हम आ, करते तो कैसे करते, तो पहले हम लूप के थ्रू करके दिखाते हैं कि किस तरह से हम इसको रिट्रीव करते हैं यूजिंग लूप। तो यहाँ पे मैं एक लूप लिया employee इन employee डेटा, ठीक है, और वहाँ पे मैं कंडीशंस लगा के यहाँ पे हम क्या करना चाह रहे हैं, यहाँ पे एक पर्टिकुलर एम्प्लॉयज़ को हम निकालना है हमारे को। लेट्स से कि जो आर से शुरू होते हैं हमें वो सारे नाम चाहिए, तो हम एक लूप लिखेंगे। तो लूप लिखेंगे कैसे, for employee in employee data, if employee dot start with, start with function क्या करता है, वो स्ट्रिंग का पहला लेटर चेक करेगा। तो जो भी हम पहला लेटर देंगे, केस सेंसिटिव होता है ये, तो जो भी पहला लेटर देंगे वो उसको ढूंढेगा लिस्ट के अंदर और उसको प्रिंट करेगा। तो मैंने यहाँ पे इसको क्या बोला, if employee dot start with R, मतलब आर से नाम शुरू होता है तो उस employee का नाम प्रिंट कर दीजिए। देखिए मैं रन करके दिखाता हूँ ये आपको, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे उसने हमारी जो लिस्ट थी उसमें से Ram, Rajiv और Rashi, ये तीन चीज़ें उसने प्रिंट कर दी। मैं यहाँ पे लिस्ट भी प्रिंट कर लेता हूँ ताकि आपको आराम से दिखाई दे और क्लियरली इसको समझाया जा सके। प्रिंट emp_data, ये लिस्ट मैंने प्रिंट कर ली है। अब आप देख सकते हैं इसमें कि हमारे पास लिस्ट है, Ram, Abhay ये करके डेटा है इसमें। तो आर से जो शुरू होता है, Ram शुरू होता है, Rajiv शुरू होता है और Rashi शुरू होता है। अगर आप यहाँ पे लेटर चेंज कर देंगे आर की जगह, लेट से हम यहाँ पे के कर देते हैं, तो देखिए ये के से शुरू होने वाले जो भी एम्प्लॉयज़ होंगे उनका नाम इन्होंने Komal और Kavita दिया है। ये Pratham के ऊपर अभी मत जाइए क्योंकि ये नीचे से प्रिंट हो रहा है, देखिए यहाँ से प्रिंट हो रहा है, इसको अभी कमेंट कर देंगे हम तो ये अब नहीं आएगा। ये देखिए जस्ट होल्ड ऑन, यहाँ पे अभी इसको भी हमें कमेंट करना पड़ेगा, अब ये प्रोग्राम सही चलेगा। ठीक है, तो अभी चलिए अपने कोड पे वापस चलते हैं जहाँ पे हम थे अभी। अभी एक एक करके मैं ये सारा कोड समझाऊंगा आपको। हम यहाँ पे थे, तो आप देख सकते हैं कि लिस्ट में हम यहाँ पे एक लेटर के थ्रू निकाल सकते हैं। और अगर हम केस सेंसिटिव है, अगर मैं यहाँ पे स्मॉल के दूंगा तो स्मॉल के का अगर कोई एम्प्लॉय होगा तो वो प्रिंट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। यहाँ पे कोई नहीं है तो इसलिए नहीं कर रहा। लेट से हम कैपिटल ए से देखते हैं तो ये कैपिटल ए से हमको जितने भी कैपिटल ए में है, Abhay है, Ambika है, ये दोनों प्रिंट करके इसने दिखा दिया। अब ये कहाँ पे आपके काम आएगा प्रैक्टिकल लाइफ में, देखिए मैं आपको दो एग्जांपल दे देता हूँ। लेट से कोई एम्प्लॉय का डेटाबेस है जो मैंने करके दिखाया है अभी, और अगर मान लीजिए आप स्कूल में जाते हैं, स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे बहुत सारे, और आप ये चेक करना चाहते हैं कि भाई एक पर्टिकुलर अल्फ़ा लेटर अल्फ़ाबेट से कितने स्टूडेंट्स आपके एग्जिस्ट करते हैं, तो आप चेक कर सकते हैं इस तरीके से स्टार्ट विथ से। ठीक है, चलिए आगे हम चलते हैं और आगे का वीडियो कवर करते हैं। अब हम ये लिस्ट लिस्ट को यूज़ करके कैसे कर सकते हैं। देखिए यूजिंग List Comprehension में List Comprehension होता क्या है पहले मैं आपको वो बताता हूँ। List comprehension is quicker way to use you want to make a new list based on the value of another list. यानी ये एक फास्ट तरीका होता है एक दूसरी लिस्ट से एक नई लिस्ट तैयार करने का। यानी आपके पास ऑलरेडी एक लिस्ट है, उससे एक आप नई लिस्ट तैयार करना चाहते हैं तो आप List Comprehension कर सकते हैं, जिससे आप फटाफट से एक नई लिस्ट बना सकते हैं और लिस्ट बनाते हुए उसमें ऑपरेशंस भी कर सकेंगे। वो मैं आपको अभी बताऊंगा कैसे। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक न्यू employee डेटा की लिस्ट ली है। पहले मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि एक एक पर्टिकुलर लिस्ट आप बनाते हैं तो उसमें वैल्यू असाइन कैसे होती है। तो कैसे वैल्यू असाइन होती है मैं आपको दिखाता हूँ। हम क्या करते हैं, लिस्ट का नाम लेते हैं, इक्वल टू लिखते हैं और फिर ये राउंड ब्रैकेट्स के साथ में एक स्ट्रिंग या जो भी वैल्यू होती है वो पास करते हैं। इस तरीके से एक लिस्ट में एक एलिमेंट को असाइन किया जाता है। चलिए मैं इसको प्रिंट करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लिस्ट में Pratham असाइन हो गया है। अभी के लिए हम ऊपर का कोड कम, कमेंट कर देते हैं ताकि आप क्लियरली देख सके। ये मैं लूप को कमेंट कर लेता हूँ। कमेंट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो पुराने कोड की वजह से। अभी हम फिर से रन करेंगे। देखिए अब लिस्ट है और अभी हमने न्यू लिस्ट जो प्रिंट करी है वो Pratham के नाम से है। ठीक है, अभी चलिए नीचे कोड में चलते हैं और List Comprehension करते हैं। इसको बंद ही कर देते हैं ताकि क्लियरली दिखे। ठीक है, List Comprehension में क्या होगा, अभी जो हमने लूप लिखा था सेम पैटर्न में हम करेंगे, बट अब हम कॉम्प्रिहेंसिव वे में करेंगे, यानी शॉर्ट में करेंगे। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वही न्यू लिस्ट जो हम अभी न्यू लिस्ट हमने असाइन करके दिखाई थी मैंने आपको, न्यू employee डेटा हमने लिया और उसमें हमने इस तरीके से List Comprehension वे में इसको लिखा।
अब देखिए यहाँ पे कुछ अलग नहीं है, सेम वे से हम काम कर रहे हैं। हमारा यहाँ लूप है, आप इतने कोड को देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये लूप लिखा हमने, आप देख सकते हैं लाइन सेवन, सेवन पे फोकस कीजिए। सेवन में जो मैंने लिखा हुआ है देखिए ये लाइन है for employee in employee data, यही लाइन है, सेम लूप लिखा हुआ है। उसके बाद सेकंड लाइन में हमने एट्थ, एट्थ लाइन ये देखिए, यहाँ हमने इफ कंडीशन लिखी हुई है, इफ एम्प्लॉय डॉट स्टार्ट करके, तो ये कंडीशन भी हमने सेम लाइन में लिख दी यहाँ पे एम्प्लॉय वाली। और जो ये प्रिंट एम्प्लॉय वाली कमांड है ये हमने यहाँ पे लिख दिया है, एम्प्लॉय में हमने स्टोर कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि ये तीन लाइनों का लूप हमने एक सिंगल लाइन में लिख दिया है। इसीलिए मैंने यहाँ पे बोला था आपको कि वन लाइन लूप हम कैसे लिखते हैं python में। तो ये तीन लाइनों का लूप हमने एक वन लाइन सिंगल लाइन में कंबाइन कर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो क्या करा है हमने इसमें, पहले लूप का स्टेटमेंट लिखा हुआ है, फिर इफ स्टेटमेंट लिखा हुआ है और फिर प्रिंट स्टेटमेंट वाला जो वेरिएबल था वो यहाँ लिखा हुआ है। तो सिंगल लाइन में लूप ऐसे लिख सकते हैं हम python में, और हमने इसे असाइन कर दिया एक न्यू लिस्ट में। ये सेम वे में काम करेगी। चलिए प्रिंट करते हैं। देखिए मैंने रन किया और सेम वे में उसने काम करके दिया है हमको। आर से जो भी एम्प्लॉय स्टार्ट होते थे वो उसने हमें रिटर्न कर दिए हैं। अगर यहाँ पे आप लेटर चेंज करेंगे, के से लिखते हैं, तो ये के से एम्प्लॉय जो स्टार्ट हुआ है वो आपको बता देगा। होपफुली दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, और अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं डेफिनेटली डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। और अगर आपका कोई क्वेश्चन या कंसर्न है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और codefix के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे वीडियो बनाता हूँ। जब भी मैं नया वीडियो बनाऊँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप टाइमली कुछ नई चीज़ सीखने को मिलेगा आपको। codefix में ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं जल्दी किसी ऐसे वीडियो में जहाँ कुछ नया देखने को और सीखने को मिलेगा।